इस वीडियो में हम आज आपके साथ शेयर करेंगे के आपको जो GSTR1 जुलाई की कैसे गौवर्मेंट की आफलाइन यूटिलाइटी जो गौवर्मेंट ने रिटर्न फाइल करने के लिए गौवर्मेंट की वेबसाइट है यो आपके स्क्रीन पे आ रही है वहां से आपने डाउनलोड करनी है और सारी जो इनफरमेशन है जो अभी तक आपने बिलिंग की है उसकी इनफरमेशन आपने इस यूटिलिटी को यूज करके एक जेसन फौर्मेट में कैसे कनवर्ट करना है और उसके बाद गौवर्मेंट के पोर्टल पे आपको ये फाइल जो आफलाइन इूटिलिटी के थूँ आपकी रेडी हो जाएगी उसको अप जाके GST के पोर्टल पे अपलोड कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको गौवर्मेंट की जो वेबसाइट है उसके जाना है उसके बाद डाउनलोड बटन पे क्लिक करना है उसके बाद आफ-लाइन यूटिलिटी और यहां से रिटार आफ-लाइन यूटिलिटी टूल पे जैसी आप कलिक करेंगे तो आपके सामने एक पेज ऐपन होगा इस पेज पेर फिर्स लिंक दिया हुआ है डाउनलोड और यहां डाउनलोड बटन पे आपको क्लिक करना है और इसको बॉजर में यह जो यूटिलिटी है जैसी आप इस DZD रंड करेंगे तो यहां पहर आपको ये यूटिलिटी इस तरह से आपके बॉजर में ये आ जाेगी haft quarterulaire वाइड फॉल्ट आ जाएगा यहां पहर आ जाएगा अपना यहां प Hisaina & 50 Г जुलाई की अपलोड कर रहे हैं तो यहां पे जुलाई ले लेंगे उसके बाद एग्रियेट टरनोवर जो लास्ट फ्रेंशल एर की है हम यहां पे डालेंगे और जो एपरेल से लेके जून तक अभी हमारी सेल थी जो टरनोवर थी हमारी वो यहां पे डाल देंगे उसके बा यहां पर import files पर click करना है और उसके बाद आपको इसमें section wise data डालो because अगर किसी section में किसी advice में कोई दिक्कत होगी तो आपको section wise clear हो जाएगा कि कौन सी advice में date जाको format कोई मेरा mismatch है तो यहां पर आप इसमें एक पूरी excel sheet बना के भी डाल सकते हैं तो यहां पर section wise डालने के लिए यहां पर सबसे पहले जैसे हम B2B जो हमने जिन parties को हमने GST advice दी है जिनके पास GST नंबर था चाए वो इंटर स्टेट थी चाए वो लोकल थी उनको सबसे पहले हम upload करने के लिए यहां पर B2B advice पर click करेंगे और उसके बार यहां पर import CSV पर click करेंगे और इदर से हम अपर यहां पर आपको display में आना है और display में आके आपको अपनी GST report open करनी है simply यह तो आपकी सारी daddy है यहां पर मैंने B2B पर click किया और यहां पर मैंने July का यहां पर turn ले लिया मैंने जैसे ही मैं यहां पर okay करूंगा automatically जो हमारा ERP है यह पूरी report जरनेट कर देगा इससे simply आपको यहां पर as per government CSV format पर click करना है जैसे ही आप CSV format पर click करेंगे software automatically एक CSV format में आपकी file जरनेट करेगा इस file को यह आप दिखेंगे पूरा Excel format में यह open हो गया इसको आपने यहां पर save as करना है save as करने के बाद suppose करो मैं मेरे पास यहां पर एक मैं folder create करता हूँ यहां पर new folder क्योंकि कई बार आपकी काफी forms होती है तो यहां पर एक folder create करो उस form के नाम से और उसके अंडर जे GST की जितनी वी CSV files हैं वो यहां पर हम save कर लेंगे जैसे v2b ले लिया मैंने और इसको कर दिया save yes कर दिया इसके बाद इसको कर दिया मैंने close और यहां पर कर दिया don't save और इदर से मैंने offline utility open की और यहां पर मैं अपना path share करूंगा path share करने के लिए मैंने यहां पर रखा था gstr1 और यहां पर मैंने यह जो फाइल वहां पर create हुई थी software ने automatically create कर दी थी मेरी उस पर double click करूँगा और जैसे ही मैं double click करूँगा यह पुछेगा are you sure you want to save the data यहां पर हम yes बटन पर click करेंगे और जैसे ही yes बटन पर click करेंगे automatically हमारा यह data upload हो जाएगा और इसको देखना है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि 35 unwise इसमें upload हो गई है इस पर हम click करेंगे तो automatically आप यहां पर इसका 1y1 देख सकते हैं चेक कर सकते हैं कि मेरी proper जो मैंने उदर से billing की थी वो load हो गई कि नहीं फिर यहां से मैंने ले लिया B2C और यहां पर फिर ERP में आया जो भी आपका data है जैसे जैसे आपने unwise upload की हैं उसी format में ओके किया यह मेरी unwise है v2c small जो मैंने issue की है इसको मैं csv format में यहां पर ले लिया और यहां से फिर मैंने इसको save as किया इस ERP में ऐसा नहीं है कि आप एक ही company का एक ही firm का business कर सकते हैं आपकी जितनी भी forms है उसका आपने data maintain करना है तो यहां पर मैं gst return button में इसको भी मैं यहां पर save कर लेता हूं और save करने के बाद इसको इदर से मैं browser में फिर आया और यहां पर मैंने import csv किया अभी यहां पर मैंने इसका नाम rename जैसे आप चाते हैं वैसे आप रख सकते हैं और फिर दवारा से yes किया और इस तरह से जो मेरी return है जो json format है वो हमारा ready हो गया इस तरह से जो v2c है वो भी यहां पर हम check कर सकते हैं double click करके इस तरह से step by step आपको सारी files जितनी भी आपके ERP में है जो अभी तक आपने billing की है उसके according government परफॉर्मा के according यह right होती है यहां पर डिर नहीं है इस तरह से कोई advance है या advance आपने receipt वगरा की है वो यहां पर आपको आ जाएगी और इसी तरह से जो advance receipt थी जिसके against मैंने and y issue कर दिया वो यहां पर आ जाएगी उसके बाद यहां पर आएगी hsn code wise report आपकी okay किया यह मेरी hsn wise summary आगी इसको भी हम यहां पर csv format में ले लेते हैं जैसी hsn wise summary करेंगे तो यहां पर हम hsn summary लेंगे यहां पर yes किया और यह मेरी hsn summary भी upload होगी इस तरह से आप यह सारी files जैसे जैसे आपकी load होती जाएगी जो भी debit note, credit note, b2c, b2c large जो भी अभी तक आपने advices दी है उसके according सारी जो आपका ERP है जैसे जैसे आपने billing की है वो आपकी gstr1 यहां पर पूरी आपको मिलेगी इसमें आप section wise चेक कर सकते हैं section wise आप upload करेंगे उसके बाद simply generate file करेंगे और यह हो गई आपकी json file ready ठीक है और यह json file अभी आप government portal पर जाके upload कर सकते हैं means simply अभी तक हमने आपको बताया कि ERP को कैसे use करना है अभी इस आप json file को आप मतलब भी practically अपने portal पर जाके अपने CA साब को जहां अपने accountant साब को दे सकते हैं और वो यह file से automatically आपकी return government portal पर अपलोड कर देंगे इस ERP में एक बात और देखेंगे यहां पर हमने कुछ यहां पर self audit tool यहां पर क्या है कि आपको यह पता चलेगा कि किसी बिल में ऐसा हुआ हो कि मैंने किसी party का state code ना डाला हो यहां पर देखेंगे आप कि party को मैंने यहां पर अगर आपको कोई mismatch होगा तो automatically यह यहां पर error red color में यह show कर देगा कि यहां पर आपने state code नी डाला party का यहां पर कोई आपने गड़बड कर दिया जा party को GSTN नमबर नहीं डाला तो वहां पर उस row को यह blink करेगा software automatically इस तरह से अगर कोई आपकी mismatch है जा कोई गड़बड है वहां पर यह error देगा इस तरह से आप पहले इस report के थूँ आप चेक कर सकते हैं कि जो मैंने entries डाली है वो बिलकुल cracked है उसमें कोई दिक्कत नहीं है तो इस ERP को आप use करके government offline utility के through आप आज ही अपनी return file कीजिए कहीं पर कोई आपको दिक्कत है कहीं पर आपको trouble है तो आप हमारे technical engineer से consult कर सकते हैं शुकरिया thank you खोश रहो